Hello everyone, welcome to smart study by Jyoti Nain. मेरा नाम है Jyoti और आज की क्लास का टॉपिक हमारे John Vanbrugh. इससे पहले हमने किए थे जो हमारा रेस्टोरेशन स्टेज चली हुई है, उससे पहले हमने किए थे विलियम कॉन्ग्रीव। विलियम कॉन्ग्रीव के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स थे, वो मैं एक बारी आपको रिवाइज करवा देती हूँ। आपको मेरे साथ साथ रिवाइज करना है, जब मैं बोल रही हूँ मेरे साथ रिपीट करना है आपको भी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिपीट। सबसे पहले थे old bachelor, double dealer, morning bride, love for love and the last is the way of the world, published in 1700। The way of the world must read है। और जो ये डबल डीलर है, इसका जो टाइटल करेक्टर इंपॉर्टेंट है। डबल डीलर का जो टाइटल करेक्टर थे मास्कवेल, और ओल्ड बैचलर थे हमारे हार्टवेल, और लव फॉर लव में वैलेंटाइन थे, ठीक है। जो अप, और इनके फादर थे वैलेंटाइन के फादर मिस्टर सैमसन, और ब्रदर था इसका बेन, जहाँ पे ये इसको डिसइनहेरिट कर रहे थे, मतलब इसको बेदखल करना चाहते थे, ठीक है, इस टाइप से थे। और वे ऑफ द वर्ल्ड इसके बारे में तो आपको डीपली करना है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट कर लेते हैं with John Vanbrugh. John Vanbrugh एक तो ये क्या थे, dramatist होने के साथ साथ ये architect भी थे, ठीक है। और इन्होंने क्या डिज़ाइन किया था, जो इम्पोर्टेंट कुछ बिल्डिंग्स हैं वो है Blenheim Palace and Castle Howard, ठीक है। Being a, being an architect he design Blenheim Palace and Castle Howard, ठीक है। कुछ जो इनके इंपॉर्टेंट रेस्टोरेशन कॉमेडी हैं वो है रेस्टोरेशन कॉमेडी है the relapse and the provoked wife, ठीक है। इनका पब्लिकेशन देख लेना, इजी है, मतलब एक साल के बाद ही आ गई, 1696 में आती है the relapse and the provoked wife in 1697। He got knighthood in 1714, ठीक है। उनको नाइटहुड कब मिला है, 1714 में, ठीक है। और कुछ अदर इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं, being an architect he also designed another other important buildings like Blenheim Palace हम पहले ही कर चुके हैं, कैसल होवर्ड, और ये थोड़ा मतलब इसको जस्ट पढ़ लेना, ठीक है। अभी बात करते हैं वो विग पार्टी से बिलोंग करते थे, ठीक है, मतलब किसको फेवर करते थे, कौन सी पार्टी को फेवर करते थे। दो पार्टीज बताई थी ना मैंने कल भी, ट्रॉय एंड विग्स, तो ही बिलोंग्स टू विग। और विग पार्टी रिप्रेजेंट, अभी विग पार्टी के मैं बारे में बता रही हूँ कि भाई इनमें डिफरेंस क्या है ट्रॉय और विग पार्टी में, ठीक है। Whig party represent lower authority of church, ठीक, ठीक है। और जो ट्रॉय थी that Troy represent the higher authority of church, ठीक है। जो चर्च की अथॉरिटी थी वहाँ पे हायर जो अथॉरिटी है उसको रिप्रेजेंट ट्रॉय कर रही थी। और जो हाई, जो ट्रॉय है मतलब इसमें कौन कौन थे, like bishop, popes and they support conservative monarchy, वो मोनार्की को मतलब सपोर्ट कर रहे होते हैं। और जो विग्स थे वो मतलब वो फेयर कर, वो फेवर कर रहे होते हैं डेम-, डेमोक्रेसी को, ठीक है। वो लोअर अथॉरिटी ऑफ चर्च थी विग्स, ठीक है। और जो हमारे ये John Vanbrugh है किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, विग्स पार्टी से, ठीक है।
और he was also a radical throughout his life, मतलब वो एक रेडिकल है, एक रिवोल्यूशनरी रिवोल्यूशनरी थे, जो वो एक ब्लड ब्लडलेस रिवोल्यूशन होती है ना 1688 में, 1688 में ब्लडलेस रिवोल्यूशन होती है, ठीक है। उस टाइम पे क्या था, वो जो हमारे जेम्स सेकंड को हटाकर वो विलियम थर्ड को राजा बनाना चाहते थे, ठीक है। ऐसा बोला जाता है इन्होंने वहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपेशन किया था उसमें, ठीक है। और he was also imprisoned by French as a political prisoner, और फ्रेंच आर्मी के द्वारा उनको पॉलिटिकल प्रिजनर बना लिया गया था, ठीक है। तो आ, क्या बात है यहाँ पे, क्या इंपॉर्टेंट या, याद रखने की बात है, वो विग पार्टी से बिलोंग करते हैं और जो ब्लडलेस रिवॉल्यूशन होती है उसमें जो इन्होंने जो स्कीम बनाई थी उन्होंने, भाई किंग जो जेम्स हैं उनको हटा दिया जाए और विलियम थर्ड को राजा बना दिया जाए, उसमें इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, ठीक है। अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स देख लेते हैं, ठीक है। जो पहला वर्क था जो हम डिस्कस कर चुके हैं, The Relapse, इसका या फिर इसको वर्चू इन डेंजर ये भी बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है ये, इसका जो सबटाइटल लगा लो या फिर इसका अदर नेम लगा लो, The Relapse Virtue in Danger, ठीक है। ये वर्क है इनका, पब्लिश इन 1966, एक मिनट सॉरी नाइन सिक्सटीन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। और it is it is a sequel to Colley Cibber's Love's Last Shift, ठीक है। कोले सिबर का एक वर्क होता है, जो कोले सिबर क्या है, हमारे एक राइटर हैं, उनका एक वर्क है लव्स लास्ट शिफ्ट, शिफ्ट, ठीक है, उसका सीक्वल है हमारा The Relapse, ठीक है। और जो लव्स लास्ट शिफ्ट है, शिफ्ट है, it is also called Fool in Fashion, ठीक है, ये है। इसमें क्या होता है, जो तीन करेक्टर होते हैं, एक Armanda, Lovelace and Sir Novelty, ठीक है, तीन करेक्टर हैं। जो मतलब सीक्वल का क्या मतलब होता है भाई, स्टोरी जो पहले वर्क में जो स्टोरी है उसको ही कंटिन्यू करना है ना। लव्स लास्ट शिफ्ट में जो कोले सिबर का वर्क है उसमें जो स्टोरी चल रही है उसको कंटिन्यू करते हैं हमारे John Vanbrugh in The Relapse में, ठीक है। अगर वो कंटिन्यू करेंगे स्टोरी तो कुछ करेक्टर्स रिपीट होंगे, तो जो करेक्टर्स रिपीट होते हैं हमारे रिलैप्स में वो है Armanda, Lovelace and Sir Novelty. इसमें स्टोरी क्या चलती है, पहले तो देखते हैं कोले सिबर की, कोले सिबर के लव्स लास्ट शिफ्ट में क्या स्टोरी थी। इसमें स्टोरी थी जो अरमांडा नहीं है, सॉरी, ये अमांडा है, Amanda and Lovelace, they were husband and wife, ठीक है। जो इसका जो हस्बैंड होता है Lovelace, he was an adulteress, in order to reform her husband she disguise her disguise her as an upper class prostitute and spend a night with her husband uh, in disguise as a prostitute. But in the uh, in the morning she reveals the truth that I I am your wife. ठीक है, इस टाइप से अपने आप को बता देती है मैं आपकी वाइफ हूँ, और वो अपने हस्बैंड को ऐसे रिफॉर्म कर लेती है। तो यहाँ पे ये इसके हस्बैंड सुधर जाते हैं, ऐसे स्टोरी खत्म हो जाती है Colley Cibber की। अब जो हमारे John Vanbrugh आते हैं अपने वर्क के साथ, The Relapse Virtue in Danger, ठीक है, यहाँ से सबटाइटल से पता चल रहा है वर्च्यू इन डेंजर, मतलब इसने अपने हस्बैंड को रिफॉर्म कर दिया था, लेकिन दोबारा से इसके husband again falls in love with a widow, एक विडो करेक्टर आती हैं रिलैप्स में, मतलब न्यू करेक्टर आती हैं, उसका मैं यहाँ पे शायद नाम भूल गई हूँ, शायद यहाँ पे नोटिस नोट भी नोट डाउन भी नहीं किया मैंने, उसको देख लेना, ब्रिटेन या कुछ ब्रिटो मार्टा कुछ ऐसा नाम है बी से, तो आप देख लेना उसको। तो उसके साथ दोबारा से इनका अफेयर स्टार्ट हो जाता है और इस टाइप से ये स्टोरी चलती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, ये तीन करेक्टर रिपीट हो रहे हैं, ये किसका सिक्वल है, इसकी पब्लिकेशन क्या है, ठीक है, इतना ही इंपॉर्टेंट है। जो ये मैंने करेक्टर बताए ना, ये थोड़े एक्स्ट्रा हो गए, अदरवाइज क्वेश्चन यही पूछा जाता है ये किसका सिक्वल है The Relapse और किसका वर्क है ये, ठीक है, तो आप इसको देख लेना क्या स्टोरी चल रही होती है। अब बात करते हैं जो ये थोड़ा सा, जैसे आपको पता है रेस्टोरेशन एज में थोड़ी वल्गर ट्रेज जो कॉमेडीज़ है वल्गर थी, इनडिसेंट थी और थोड़ा मतलब एक जो एक अच्छी फैमिली में उसको परफॉर्म नहीं किया जा सकता था, एक फैमिली बैठ के उसको देख नहीं सकती थी। तो हमारे जो एटीन सेंचुरी में एक राइटर आएँगे जे बी शेरिडन, ठीक है, जे बी शेरिडन, उनका एक वर्क है a trip to Scarborough, a trip to Scarborough. वो क्या करते हैं, जो रिलैप्स है, जो विल, जो इनके हमारे Vanbrugh जो राइटर हैं उनका जो वर्क है उसको थोड़ा सा मोरलाइज करके, रिलैप्स को मोरलाइज करके दोबारा से इसको, इसका वर्जन लाते हैं। कैसे, एक मिनट अभी बताती हूँ। तो हम बात कर रहे थे J B Sheridan a trip to Scarborough, ठीक है, जो हमने रिलैप्स के बारे में देख लिया वो किसका सिक्वल है। अब या तो इसको सिक्वल नहीं बोल सकते, इसका मोरलाइज्ड वर्जन है। मोरलाइज मतलब थोड़ा मोरला, थोड़ा मोरल वे में इसको रिप्रेजेंट किया है। जैसे हमारे एक वो थे शेक्सपियर को थोड़ा सा जिसने मॉडिफाई किया था, उसको, उसका नाम लिखो आप, ठीक है, दो भाई बहन थे वो, ठीक है, एक टर्म आई है स्पेशल, उन्होंने उसको थोड़ा मॉडिफाई किया है, थोड़ा जो वल्गर जो जोक्स हैं या फिर कुछ वर्ड्स हैं ऐसे जो अब्यूजिव हैं उनको हटा दिया था। ऐसे ही जे बी शेरिडन है, इनको इनके जो रिलैप्स है इसका थोड़ा मोरलाइज्ड वर्जन प्रस्तुत किया है। कहाँ पे, trip to Scarborough, publish in 1777, ठीक है। ये तीनों वर्क याद रखने हैं, The Relapse, Love's Last Ship और अ ट्रिप टू स्कारबर्ग, और इनमें क्या रिलेशंस है, ठीक है। I think आप समझ चुके होंगे, ठीक है। ये यहाँ पे थोड़ा सा स्टोरी वही है जो मैंने बताया है, भाई वो उसके हस्बैंड को रिफॉर्म करती हैं और कैसे लाइन पे लेकर आती है, ठीक है। अभी इनका नेक्स्ट वर्क है जो इम्पोर्टेंट है, प्रोवोक्ड वाइफ, ठीक है। इसका भी थोड़ा सा बस ये टाइटल करेक्टर कौन है ऐसे याद रखना है। जो नेक्स्ट वर्क है The Provoked Wife, और जो टाइटल करेक्टर हमारी लेडी ब्रूट और इसके हस्बैंड है सर जॉन ब्रूट। इनकी स्टोरी क्या है, जो लेडी ब्रूट इनकी शादी हो जाती है जल्दबाजी में। Lady Brute married John Brute for money, वो उसके लिए, उसके साथ शादी करती हैं मनी के लिए। But sir John Brute also married her for sex, ठीक है, मतलब थोड़ा कॉन्ट्रैक्चुअल सी शादी होती है इनके बीच में। और ये जो लेडी ब्रूट है तो फिर इसका, इनका मतलब इन, इसकी वजह से मतलब ये जो इनकी शादी होती है अच्छी नहीं जाती, क्योंकि थोड़ा सेल्फिश मोटिव था। तो she, she is provoke to infidelity, वो मतलब इसका अफेयर स्टार्ट हो जाता है किसी और के साथ। कुछ ऐसी स्टोरी है, लेकिन आपको कुछ नहीं याद रखना है यहाँ से, सिर्फ आपको ये याद रखना है। एक तो ये रेस्टोरेशन कॉमेडी है, दोनों ही जो दो वर्क आए हैं इनका रेस्टोरेशन कॉमेडी है, किसके वर्क हैं, John Vanbrugh के हैं, और इसके जो टाइटल करेक्टर कौन है, ठीक है। अब एक बात हम करते हैं दोबारा से, Colley Cibber जो राइटर हैं, Colley Cibber यहाँ यहीं पे हमारे राइटर खत्म हो जाएंगे, आगे इसके बारे में कुछ नहीं पढ़ना। एक तो लव्स लास्ट शिप है, दूसरा वर्क है इनका The Provoked Husband, ठीक है। यहाँ पे क्यों डिस्कस हुआ है, क्योंकि जो हमारे John Vanbrugh हैं उनका एक अनफिनिश्ड प्ले था, उसको कंप्लीट किया Colley Cibber ने और published under the title of The Provoked Husband. याद रखना, Provoked Wife written by John Vanbrugh, but Provoked Husband written by Colley Cibber. But, but क्या वो अनफिनिश्ड प्ले था John Vanbrugh का, जिसको कंप्लीट किया Colley Cibber ने और publish under the title of Provoked Husband in 1728, ठीक है, इसको याद रखना। यहाँ पे हमारे John Vanbrugh फिनिश होते हैं। अब बात करते हैं हम Jeremy Collier, ठीक है, Jeremy Collier. He was an English theatre critic and non juror bishop, important theologian. वो थियोलॉजियन थे और non juror bishop. Non juror bishop कौन थे? ये जब, जो ग्लोरियस रिवोल्यूशन होती है 1688 में, ठीक है, उस टाइम पे जे-, जेम्स सेकंड को हटाकर उसको ले आए थे जो विलियम थर्ड है, ठीक है, वो उनको राजा बना दिया गया था। वो राजा बनते ही क्या करते हैं, वो बोलते हैं to swear allegiance to the rule, ruling monarchy. जो, जो रूलिंग मोनार्की है, जो रूलिंग किंग है, जो राजा बन चुके हैं, उनके प्रति अपनी निष्ठा की आप कसम ले, मतलब आप उनके प्रति लॉयल रहेंगे। लेकिन क्या होता है, कुछ बिशप्स होते हैं जो ये, जो कसम खाने से मना कर देते हैं, ठीक है, उनको बोला जाता है नॉन जोरर बिशप, और उनमें से एक थे हमारे Jeremy Collier, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट यही है, जो नॉन जोरर बिशप है या फिर नॉन जोरिंग स्किज्म है, ये क्या कंसेप्ट है, ठीक है, और ये Jeremy Collier से कैसे मतलब अटैच्ड है, तो ये याद रखना इसको। कुछ इनके माइनर्स वर्क हैं like Ecclesiastical History of Great Britain during 1708 to 1714, और जो कि एक नॉन ज्यूरर बिशप थे, that is why he wrote a series of tract questioning the legitimacy of new monarch.
ये उनकी लेजिटिमेटी के बारे में क्वेश्चन उठाते हैं। जो नया मोनार्क जो विलियम थर्ड बन जाते हैं किंग, उनके बारे में पूछते हैं भाई इनकी क्या लेजिटिमेटी है। आपने जेम्स सेकंड की लेजिटिमेटी पे क्वेश्चन उठाया, ग्लोरियस रिवोल्यूशन हुई, तो इनका क्या, इनकी, इनके बारे में भी बताएं ना, न्यू जो मोनार्क है, ठीक है। इस टाइप से इन्होंने कुछ ट्रैक्ट्स पब्लिश किए और फिर ही डिप्राइव्ड हो ही and the deprival of non juror bishop, और जो हमारे साथ जो इस टाइप का व्यवहार कर रहे हैं आप, उसके बारे में भी बताएं, ठीक है। और जो इनका थोड़ा सा माइनर सा वर्क है उसको याद रख लेना, ecclesiastical history of Great Britain, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट वर्क है इनका, a short view of immortality and profaneness of English stage, publish in 1698, very very important work. और एक और रह गया इनका meditation, he translated meditation of Marcus Aurelius, इसको ट्रांसलेट किया। जो मार्कस अरोलिस हैं वो एक राइटर है, उनका एक वर्क है meditation, that was translated by Jeremy Collier, ठीक है। और जो इम्पोर्टेंट है, जो अभी बात कर रहे थे हम जिसकी, वो है हमारा शॉर्ट व्यू ऑफ इमोर्टैलिटी, ठीक है। और कुछ ना याद रहे, Jeremy Collier का ये वर्क है और इसकी पब्लिकेशन ये है। और क्या है ये, ये एक एंटी थिएटर पैम्फलेट है। एंटी थिएटर पैम्फलेट मतलब जो थिएटर को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जो, अ, ये क-, किसको क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जो रेस्टोरेशन कॉमेडी लिखते थे। कॉमेडी कैसी थी इस टाइम पे, वल्गर टाइप से थी, ठीक है, इनडिसेंट थी, अ, मतलब प्रोफेन, अ, प्रोफेन नहीं थी, ठीक है। तो इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, और इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो राइटर को भी क्रिटिसाइज करेंगे। और कौन से राइटर्स थे, वो थे हमारे William Wycherley, John Dryden, William Congreve, John Vanbrugh, Thomas de Fry, ठीक है। इन राइटर को ये क्रिटिसाइज करते हैं। और इसके बारे में क्यों क्रिटिसाइज करते हैं, for their profanity, blasphemy, indecency, undermining the public morality through the sympathetic deception and vices. ये इस बेस पे इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है, इनकी रेस्टोरेशन कॉमेडी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अकेले इनमें से एक जॉन ड्राइडन है जो रिप्लाई करते हैं, और वो बोलते हैं रिप्लाई में, हाँ, अपोलो-, अपोलोगाइज करते हैं, हाँ मैंने गलती की है, हमने गलती की है, मतलब ये रिप्लाई करते हैं, अदरवाइज किसी पे कोई असर नहीं होता इनकी, अ, जो ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है। बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये एक एंटी थिएटर पैम्फलेट है, रिटर्न इन 1698 बाय विलियम नहीं Jeremy Collier, ठीक है। अब बात करते हैं एंटी थिएटर पैम्फलेट, क्या इन्होंने ही स्टार्ट किया ये? नहीं, इनसे पहले भी एक एंटी थिएटर पैम्फलेट आ चुका था, और वो कब आया था? 1633 में। 1633 में, थ्री में आता है Historiomatics by William Prynne. William Prynne published his Historiomatics in 1633, और वो भी क्या था, एक एंटी थिएटर पैम्फलेट था। बट ये किसको क्रिटिसाइज कर रहा था? ये एक्टर्स को क्रिटिसाइज कर रहा था, जो प्लेयर्स थे, मतलब प्लेयर्स कौन? जो थिएटर में परफॉर्मेंस देते थे, लाइक हमारे एक्टर हैं, जैसे हम, जैसे अक्षय कुमार है, कोई भी जो सुपरस्टार हम जिनको बोलते हैं, तो ये उनके लिए था। ये जो प्लेयर्स हैं उनके क्रिटिसाइज करता है, ये इसका सब टाइटल है, प्लेयर्स कोर्स और एक्टर्स ट्रेजेडी, ठीक है। हिस्टोरियोमैटिक्स बाय विलियम प्रेन, ठीक है, एंटी थिएटर पैम्फलेट है। तो इतना ही था आज की वीडियो में। आई थिंक आप समझ चुके होंगे जो भी है। मैं थोड़ा सा ना मैं वो नहीं बना पा रही हूँ, आपकी जो पीपीटी है वो मेरे पास टाइम की बहुत कमी है, तो आप इनसे ही काम चलाइए। लेकिन आपको तो समझने से चीज़ें मतलब होना चाहिए ना, ये नहीं भाई हम उसके थ्रू ही ज़्यादा अच्छे से समझ पाते हैं। अ, मतलब समझने वाला तो कहीं से भी समझ सकता है और समझाने वाला भी कहीं से भी समझा सकता है। तो इंपॉर्टेंट यही है, जो हमारे John Vanbrugh के थे उनके दो वर्क इंपॉर्टेंट हैं, कौन से कौन से हैं, The Relapse and Provoked Wife, और जो हमारे Jeremy Collier हैं उनका वर्क है a short view of immortality and profaneness, anti theatre है। यहाँ से कुछ बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल कर आई हैं, इसमें से जो मैंने बताया वो कुछ नहीं छोड़ना है, एवरीथिंग इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अदरवाइज थोड़ा जो मैं बताती हूँ, आज तो मुझे नहीं लग रहा कोई भी वर्क आपको अपने आप से रीड करना है, वो मैं सब कुछ बता चुकी हूँ। लास्ट लेक्चर में था the way of the world, ठीक है। तो आज के लेक्चर को मैं यहीं पे एंड करना चाहूँगी। अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो हाँ, एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो मैं उसका चैनल जो लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अ, मैं वहाँ पे अपने इम्पोर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करती रहती हूँ, तो अगर जुड़ना चाहते हैं तो वहाँ पे जुड़ लें। फेसबुक पेज भी है मेरा स्मार्ट स्टडी के नाम से, वहाँ पे भी आज आप जुड़ सकते हैं। तो thank you, thank you for today.